नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश हैं आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एवं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री शांता कुमार को उनके जन्मदिवस पर शुभकामनाएँ दी। मुख्यमंत्री ने ईश्वर से उनके स्वस्थ जीवन और दीर्घायु की कामना की। एससीवीटी पीटीआई संघ मंडी के एक प्रतिनिधिमंडल ने अध्यक्ष श्री पप्पू भाटिया के नेतृत्व में आज ओक ओवर शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर से भेंट की और उन्हें संघ की विभिन्न मांगों से अवगत करवाया। मुख्यमंत्री ने प्रतिनिधिमंडल को आश्वासन दिया कि प्रदेश सरकार उनकी मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगी। आज प्रदेश के 11 जिलों के विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों में जनमंच आयोजित किए गए। इन जनमंच में 1609 शिकायतें व मांगे प्राप्त हुई, जिनमें से अधिकांश मामलों का मौके पर ही निपटारा किया गया। प्रशासन द्वारा जनमंच के दौरान कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए सभी आवश्यक सुरक्षा उपायों का सख्ती से पालन किया गया। जनमंच के दौरान विभिन्न विभागों द्वारा विभिन्न प्रमाण पत्र मौके पर ही जारी किए गए, जिनमें हिमाचल प्रमाण पत्र, विकलांगता प्रमाण पत्र आदि शामिल है। इसके अतिरिक्त इंतकाल आयुष्मान भारत के अंतर्गत स्वास्थ्य कार्ड भी बनाए गए। जनमंच के दौरान कोविड 19 टीकाकरण भी किया गया। चिकित्सा शिविरों में निशुल्क जाँच व परीक्षणों के अतिरिक्त निशुल्क दवाइयाँ भी वितरित की गई। इस दौरान शगुन योजना, गृहिणी सुविधा योजना आदि विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के लाभार्थियों को लाभ प्रदान किए गए। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर के नेतृत्व में प्रदेश सरकार द्वारा क्रियान्वित की जा रही अनेक योजनाएँ वरदान बनकर लोगों की आजीविका में वृद्धि कर रही है। पशुपालन विभाग के माध्यम से चलाई जा रही सुअर पालन योजना भी इनमें से एक ऐसी योजना है, जिससे लोगों को अच्छी आमदनी हो रही है। ऊना जिला के बंगाणा उपमंडल के नेरी गाँव के श्री नरेश कुमार ने कोरोना संकट के बीच गाड़ी चलाने का कार्य छोड़कर सुअर पालने का व्यवसाय अपनाया और आज बेहतर रूप से अपने परिवार का पालन पोषण कर रहे हैं। श्री नरेश कुमार ने बताया कि पशुपालन विभाग के अधिकारियों ने उन्हें सुअर पालन के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने गत वर्ष मात्र एक हजार पचास रुपए प्रति यूनिट के हिसाब से दो यूनिट सुअर खरीदे थे, जिसकी शेष धनराशि उपदान के रूप में सरकार ने प्रदान की। अब उन्हें शेड बनाने के लिए भी डेढ़ लाख रुपए स्वीकृत हो चुके हैं, जिसके लिए उन्होंने प्रदेश सरकार का आभार प्रकट किया है।
पहले मैं ड्राइवरी करता था। मुझे डॉक्टर साहब ने सलाह दी कि आप घर में बेरोज़गार बैठे हुए हैं तो इन्होंने हमारे को बोला कि एक हज़ार पचास रुपये जमा करवाओ, आपको हम सूअर देंगे और उनको देख रेख करो और आपको फ़ायदा मिलेगा। और हमने अब पिछले साल लिए थे दो यूनिट दोनों भाइयों ने। अब हमारे पास साठ पैंसठ जानवर हैं और चालीस पचास हमने दे भी दिए हैं। तो हमें बेनिफिट मिला और डॉक्टर साहब ने हमारा बहुत सहयोग दिया, कम से कम डेढ़ लाख रुपए जी एक साल में। स्कीम अच्छी है जी, सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और भी हमारे भाई यही काम करें, बढ़िया काम है, प्रॉफिट वाला काम है। हमारे मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी, उन्होंने गरीबों के लिए ये रोज़गार चलाया है, इसका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
सुअर पालन योजना के अंतर्गत एक यूनिट सुअर के लिए किसान को लागत का केवल पाँच प्रतिशत खर्च ही वहन करना होता है। सुअर पालन के लिए नब्बे प्रतिशत उपदान केंद्र सरकार तथा पाँच प्रतिशत उपदान प्रदेश सरकार द्वारा दिया जा रहा है। एक यूनिट सुअर में प्रत्येक लाभार्थी को तीन मादा तथा एक नर सुअर उपलब्ध करवाया जाता है, जिसकी बाजार कीमत लगभग सत्रह हजार रुपए है। इसके अतिरिक्त किसान को चार हजार रुपए की दवाइयां, फीड तथा आवश्यक उपकरण भी प्रदान किए जा रहे हैं। विशेषज्ञों के अनुसार सुअरों की कई नस्लें व्यावसायिक तौर पर पालन के लिए उपयुक्त है, जिनमें व्हाइट यार्कशायर, लैंड्रेस तथा मिडल व्हाइट यार्कशायर शामिल है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज एक हजार एक सौ दस लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से दो सौ एक लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि नौ सौ चार लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक बत्तीस लाख निन्यानवे हजार उनतालीस लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से तीस लाख बयासी हजार चार सौ तिरासी सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख पंद्रह हजार छह सौ अट्ठाईस लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से दो लाख दस हजार चार सौ तिरानवे लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हजार चार सौ अट्ठानवे व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।